Hello students, I am your online class teacher on behalf of RB Star Academy and Unique Star Academy. For class nursery, open your this book all in one reading book. ये वाली किताब खोलिए आप लोग and come on page number 72, page number 72 पे आइए, ठीक है। और यहाँ पे देखिए हमने जो है अभी तक अपनी ऊपर यार पीछे जो है यहाँ इस साइड में 1 2 3 4 5, हमने यहाँ 5 लाइन पीछे देख लिया था। फिर हमने इसके बाद ये वाली 3 लाइन मिलके एक लाइन बनी थी, इसको देख लिया था हमने। अभी नीचे क्या है, प्रैक्टिस द ट्रायंगल्स। देखिए इसको ट्रायंगल्स बोलते हैं, इसको हिंदी में त्रिकोण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? त्रिकोण बोलते हैं। इसमें भी जो है 3 लाइन जो है मिल करके बना हुआ है। कैसे कैसे देखिए, एक ये हल्की सी हल्की सी अपना स्लैंटिंग है, यानी थोड़ी सी टेढ़ी है यहाँ पे। फिर यहाँ देखिए इस साइड में थोड़ी सी टेढ़ी करके बनाया गया और नीचे जो है स्लीपिंग लाइन बना दिया है। तो ये तीनों मिला के क्या बन गया अपना ट्रायंगल्स। क्या बोलते हैं इसको? त्रिकोण बोलते हैं, ठीक है। चलिए अभी हम यहाँ पे लिखते हैं। अभी पेंसिल लीजिए आप लोग, डार्क करते चलिए हमारे साथ। देखिए इसको ऐसा करिए, त्रिकोण त्रिकोण त्रिकोण, इसको ट्रायंगल्स बोलते हैं या त्रिकोण बोलते हैं, ठीक है। चलिए इसको ऐसे बोल बोल के आप लोग करिए इसको। देखिए पहले स्लैंटिंग बोलिए ऐसा, इसको भी स्लैंटिंग बोलते हैं। फिर यहाँ पे अपना स्लीपिंग लाइंस, यानी तीनों मिलके क्या बन गया, त्रिकोण बन गया। यानी इंग्लिश में क्या बोलते हैं इसको, ट्रायंगल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ट्रायंगल्स, यानी त्रिकोण। चलिए अगला, स्लैंटिंग लाइन, स्लैंटिंग लाइन, नीचे स्लीपिंग लाइंस, तीनों मिलके क्या बन गया अपना, ट्रायंगल बन गया, यानी त्रिकोण। फिर चलिए slanting line, slanting line, sleeping lines, ये तीनों मिलके क्या बन गया, ट्रायंगल्स, यानी त्रिकोण। चलिए फिर अगला देखिए, पेंसिल से सब डार्क करना। देखिए यहाँ पे बहुत डार्क गाढ़ा है ना, दिख रहा है ये, इसी तरह से इसको भी पेंसिल से डार्क करना है, ठीक है। चलिए लास्ट वाला, slanting line, slanting line, sleeping line, ये तीनों मिलके क्या बन गया, ट्रायंगल बन गया। ट्रायंगल किसको बोलते हैं, त्रिकोण को बोलते हैं, ठीक है। अभी त्रिकोण मतलब तीन कोणों से मिलके बना हुआ है। देखिए 3 लाइन है ना इसमें, इसको त्रिकोण इसीलिए बोला जाता है, ठीक है। अभी नीचे देखिए, जैसे ऊपर है उसमें सब मिलाया हुआ था, उसको पेंसिल से डार्क करना था, उसी तरह से नीचे जो है अपना dot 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 दिया हुआ है। इस डॉट को जो है, डॉट किसको बोलते हैं, जहाँ पे बीच में कटी हुई लाइन रहती है, कटी कटी कटी, इसी को डॉट्स बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है पेंसिल से ये सारे डॉट्स को मिला करके हमें पूरा फिर से ट्रायंगल बनाना है पूरा, ठीक है। चलिए स्लैंटिंग लाइन मिलाइए इसको पूरा पेंसिल से, इसको भी स्लैंटिंग लाइन, फिर नीचे ये स्लीपिंग लाइंस, क्या तैयार हो गया, ट्रायंगल्स, यानी त्रिकोण।
फिर चलिए स्लैंटिंग लाइन, स्लैंटिंग लाइन, फिर ये स्लीपिंग लाइन, इसको क्या बोलते हैं? त्रिकोण बोलते हैं, ठीक है, त्रिकोण यानी ट्रायंगल्स। चलिए इसको मिलाइए, slanting line, slanting line, sleeping lines, क्या हो गया? त्रिकोण यानी ट्रायंगल्स। ये सारे जो है हमारे साथ साथ आप लोग बोलेंगे तो एकदम याद भी हो जाएगा आप लोग को, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। चलिए स्लैंटिंग लाइन पेंसिल से बनाइए, हम उंगली से बना रहे हैं, आप लोग पेंसिल से बनाना है। स्लैंटिंग लाइंस, ये या तो आप लोग क्या करेंगे, वीडियो पहले देख लेंगे, पहले समझ लेंगे क्या है, फिर उसके बाद अपने कॉपी में जो है लिखेंगे, फिर बाद में ये अगर कुछ गलती होती है भूलते हैं फिर वीडियो देखेंगे, ठीक है। वीडियो जो है एक बार वीडियो भेजते हैं जो उसको तीन तीन चार चार पाँच पाँच बार देखिए, कई कई बार देखिए, ठीक है, याद रहेगा, फिर भूलेगा नहीं कभी। चलिए slanting line, slanting line, sleeping line, क्या तैयार हो गया? ट्रायंगल्स यानी त्रिकोण। चलिए slanting line, slanting line, sleeping line, क्या बन गया? ट्रायंगल बन गया यानी त्रिकोण। चलिए यहाँ पे फिर स्लैंटिंग लाइन, स्लैंटिंग लाइन, नीचे स्लीपिंग लाइन, क्या हो गया तीनों मिलके? त्रिकोण यानी ट्रायंगल्स। तो यानी देखिए ऊपर देखिए, ऊपर देखिए तीन लाइन मिला था, उसमें दो स्लीपिंग लाइन थी, एक स्लैंटिंग लाइन थी, तो वहाँ पे एक लाइन तैयार हुई, ठीक है, जिसको जेड फॉर्म में दिखती है वो लाइन। नीचे देखिए यहाँ पे भी तीन लाइन मिली हुई है, कौन सी? दो स्लैंटिंग लाइन है और एक स्लीपिंग लाइन है, तीनों मिलके क्या बन गई अपनी? ट्रायंगल्स यानी त्रिकोण बन गई, ठीक है। इस तरह से जो है हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो जाती है। अब इसके बाद जो हम अगली वीडियो जब बनाएंगे, हो सकता है ये सब्जेक्ट पर या कोई और सब्जेक्ट पढ़ेंगे। अगर ये वाला पढ़ेंगे तो यहाँ से हम लोग क्या पढ़ेंगे फिर? कर्व्ड लाइन। कर्व किसको बोलते हैं? देखिए यहाँ पे कर्व दिया हुआ है, कोई भी लाइन ऐसा खींच दो उसको कर्व हम बोलते हैं। तो हम पढ़ेंगे यहाँ पे कर्व लाइन कैसे कैसे होते हैं, ठीक है, आगे चले गए। चलिए thank you, have a good day.